नमस्कार, आप देख रहे हैं next9life और मैं हूं आपके साथ अंकिता मिश्रा। ओ माय गॉड जो कि लोगों को काफ़ी पसंद आई थी, अब उसकी दोबारा से सीक्वल जब नि-, निकाला गया, यानी कि ओ माय गॉड 2 जब, अ, दोबारा से रिलीज़ होने वाली है 11 अगस्त को, तो इसी से पहले अब akshay kumar को एक बड़ा झटका लग चुका है। जी हाँ, बता दें कि पहले तो ओ माय गॉड को सर्टिफिकेट नहीं दिया जा रहा था, जब सर्टिफिकेट मिला तो ए ग्रेड का सर्टिफिकेट मिला, यानी कि ए, अ, सर्टिफिकेट मिला। आमतौर पर यू ए का सर्टिफिकेट जो है वो मिलता है जिसे फिल्म, अ, जिस फिल्म को आप, अ, हम, अ, जनरल रूप से देखते हैं। लेकिन अब यहाँ पर जो सर्टिफिकेट मिला है उसको लेकर के विवाद हो चुका है, क्योंकि सेंसर बोर्ड ने ओ माय गॉड में 20 कट लगाने की सलाह दी है और ऑडियो वीडियो दोनों इसमें शामिल है। ये 20 कट लगा करके ही आपको अब ये फिल्म जो है वो देखने के लिए मिलेगी। इस तरीके की तो जो बातें हैं वो की जा रही हैं, लेकिन इससे भी ज़्यादा परेशानी वाली बात ये है कि फिल्म के मेकर्स को ये बात बिल्कुल भी मंजूर नहीं है। उनका कहना है कि इस फिल्म में कोई भी ऐसी, अ, जो चीज़ें हैं वो नहीं हैं और इस फिल्म में वो कट लगाने के लिए तैयार नहीं है। आपको बता दें कि जब ये फिल्म, अ, सेंसर बोर्ड में पहुंची थी सर्टिफिकेट के लिए, तो उस दौरान ही इसे रिवाइजिंग कमेटी में दे दिया गया था। कहा यह जा रहा था कि क्योंकि ये फिल्म धन पर आधारित है और आदि पुरुष को लेकर के गलतियां पहले की जा चुकी हैं, तो आप किसी दूसरी फिल्म को लेकर के इस तरीके की गलती सेंसर बोर्ड नहीं करना चाहता है। इसलिए सेंसर बोर्ड ने इस पर 20 कट लगाने की सलाह दी है और फिल्म को ए सर्टिफिकेट दिया है। हालांकि अगर फिल्म के ट्रेलर को देखा जाए तो फिल्म का जो टीजर रिलीज हुआ है फैंस को काफ़ी पसंद आ रहा है और उसमें कोई भी ऐसी धार्मिक भावनाओं को आहत करने वाली बात नज़र नहीं आ रही। अब रिवाइ-, रिवीजन कमेटी ने ऐसा क्यों किया, इसके आगे उनके अपने ही तर्क होंगे, लेकिन फैंस इसका बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। लेकिन उससे भी खास बात ये है कि इसमें जो कट लगाने की सलाह दी है, अगर उस पर सहमति नहीं बनी तो आगे 11 अगस्त से पहले इस फिल्म के रिलीज़ को लेकर के विवाद हो सकता है। अब देखना ये है कि 11 अगस्त बेहद करीब है और क्या ये फिल्म समय पर रिलीज़ हो पाएगी, क्योंकि अब फिल्म के मेकर्स जो हैं वो लगातार फिल्म को लेकर के जहां काफ़ी उत्साहित नज़र आ रहे थे, वहीं akshay kumar और ओ माय गॉड के तमाम लोगों के लिए ये त-, ये एक बुरी खबर जो है वो सामने आई है। अब इसको किस तरीके से मेकर्स और सेंसर बोर्ड देखता है और क्या सेंसर बोर्ड इसे अब सही सर्टिफिकेट देगा या फिर ये फिल्म इसी तरीके से रिलीज़ की जाएगी या रिलीज़ की जो डेट है वो आगे बढ़ाई जाएगी, तमाम ऐसे सवाल हैं जो अब, अ, फैंस के सामने खड़े हो रहे हैं और फैंस जो है वो लगातार सेंसर बोर्ड पर सवाल खड़े कर रही हैं कि आखिर सेंसर बोर्ड ने इस फिल्म में ऐसा क्या देख लिया बता दें कि फैंस जो आदिपुरुष को देख चुके हैं वो खासा सेंसर बोर्ड से नाराज़ थे और कहा यह जा रहा है कि इसी चीज़ को देखते हुए सेंसर बोर्ड ने अब ओ माय गॉड पर शिकंजा कसा है। लेकिन ये शिकंजा कितना काम आता है, सेंसर बोर्ड के ये 20 कट कितने काम आते हैं, वो देखने वाली बात रहेगी। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, देखते रहे next9life।